मैं एडवोकेट सुमित कुमार झा आप सभी का अपने YouTube channel book of Indian law में स्वागत करता हूं। जैसा कि हमने पिछले वीडियो में बताया था कि हमारा नेक्स्ट टॉपिक होगा money laundering किसे कहते हैं और इसका punishment कितना है। तो आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं और जानते हैं money laundering किसे कहते हैं। money laundering कहते हैं कि इलीगल सोर्स है पैसे का, जो कि वैलिड नहीं है, इनवैलिड सोर्स है, इलीगल सोर्स है पैसे का, उसको हम क्या करते हैं, वाइट बनाते हैं या वाइट दिखाने के, का जो है प्रयास करते हैं। इसको हम कहते हैं money laundering. फॉर एग्जाम्पल आप जानिए, हम एक तरीका बता रहे हैं, ऐसा हज़ारों तरीका है black money को वाइट करने का, जो कि हम लोग पढ़ते हैं और जानते हैं। पहला तरीका ये है कि जो कि मार्केट में बहुत ज़्यादा है, इसीलिए हम यहाँ पर बता रहे हैं और चर्चा कर रहे हैं कि कोई black money है, कोई इलीगल सोर्स से पैसा आया, हो सकता है हथियार बेच कर आया हो, किसी भी तरीके से इलीगल सोर्स से पैसा आया, एक बीच में एक बहुत बड़ा बिजनेस है, बिजनेस नाम के लिए है, ठीक है। अब वो क्या कर रहा है, उस बिजनेस का जो सेल है उसको हाई दिखाया, सामान उसके पास है, ठीक है, सामान वो बेचा नहीं है, सामान उसका बिका नहीं है, लेकिन वो बिलिंग कर दिया, टैक्स दे दिया, तो ये जो कैश वाला पैसा था ये हो गया वाइट, वाइट हो गया। इसको हम कहते हैं money laundering, क्योंकि सामान उनके पास है, सामान उनका बिका नहीं है, लेकिन बिलिंग के कारण जो black money है वो वाइट हो गया। अब जब पकड़ाएंगे तो money laundering के केस में जाएंगे, ठीक है। तो I hope कि money laundering आपको एकदम आसान भाषा में समझ आ गया होगा, जिसका इलीगल सोर्स है और या तो हम उसको वाइट दिखाने का प्रयास करते हैं या किसी भी सोर्स से हम उसको वाइट बना देते हैं, ठीक है। तो इसको हम कहते हैं money laundering. अब इसका punishment कितना है, इसका punishment दिया गया है section 4 of money laundering act 2002। Section 4 में लिखा है कि मिनिमम 3 साल और मैक्सिमम 7 ईयर्स का punishment है इसमें, और 5 लाख का जुर्माना भी लगाया जा सकता है। तो ये तो हो गया जनरल punishment. इसमें एक स्पेशल punishment है कि मैक्सिमम 10 साल तक का भी सजा हो सकता है अगर आपका ऑफेंस या आपका इलीगल सोर्स जो मनी का था, illegal source paragraph 2 part A में आता है। वहाँ पर क्या है कि ज़्यादातर नारकोटिक्स से रिलेटेड केसेस है, ड्रग्स से रिलेटेड केसेस है, तो punishment बढ़ करके 10 साल हो जाता है। I hope आपको समझ आया होगा कि money laundering क्या है और इसका punishment कितना है। और एक जानकारी कि अगर आप कभी किसी भी क्रिमिनल केस में फंसे, किसी सिविल डिस्प्यूट में फंसे, किसी बैंक लोन के चक्कर में फंसे, कहीं भी अगर मैटर आपका आता है तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। हाई कोर्ट में आप आ करके जो हमने स्टार्टिंग में नंबर दिया है आप उस पर कॉल करेंगे। आप हाई कोर्ट बार काउंसिल भवन के पास आकर के कॉल करेंगे, कॉल रिसीव हो जाएगा। अगर रिसीव नहीं होगा तो आप व्हाट्सअप कॉल करेंगे। रिसीव होने के बाद वहाँ आप हमारे ऑफिस में आएंगे और वहाँ पर जो भी होगा आपका प्रॉब्लम उसको सॉल्व कर दिया जाएगा। I hope आपको हमारी जानकारी पसंद आई होगी। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ। जय हिंद।